यह कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसे दो मिनट निकाल कर पूरा ज़रूर सुने। एक बार एक सत्तर साल के भाई ने अपने बड़े भाई जिनकी उम्र अस्सी साल थी, उन पर सिर्फ़ यह बात पर केस कर दिया था कि उन्होंने अभी तक अपनी माँ को अपने पास रखा और उनकी खिदमत किया। छोटे भाई ने जज से कहा, मेरे बड़े भाई अभी भी माँ को अपने पास रखे हुए हैं, अब मेरी माँ मुझे सौंप दी जाए। इस बात पर बड़े भाई ने कहा, माँ को मैं अपने पास रखता हूँ, लेकिन माँ को कभी भी किसी प्रकार की कोई तकलीफ़ नहीं दी। और इस बात को माँ से पूछ लिया जाए कि अगर माँ को कोई तकलीफ़ है तो मैं माँ को छोटे भाई को दे दूँगा। इस बात पर 110 साल की माँ को कोर्ट में बुलवा कर पूछा गया तो माँ ने जज से कहा, मेरे लिए दोनों बेटे एक समान हैं और यह मैं फैसला नहीं कर सकती, आप ही फैसला कीजिए। जज ने माँ को छोटे भाई को यह कहते हुए सौंप दिया कि बड़े भाई ने माँ की काफ़ी सेवा की है और अब यह मौका छोटे भाई को दिया जाए। ऐसा सुनने को पहली बार मिला है। धन्य है वो माँ जिसने ऐसे बेटों को जन्म दिया। काश हर माँ बाप के ऐसे बेटे हों तो हमारे देश में वृद्धाश्रम की ज़रूरत ही नहीं होगी। किसी ने सच ही कहा है कि माँ बाप अकेले चार पांच बेटों को तो पाल सकते हैं, लेकिन चार पांच बेटे मिलकर माँ बाप को नहीं पाल सकते। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर इंसान यह बात जान सके और अपने माँ बाप की सेवा करे।